इस साल तीन लाख सत्तर हजार बच्चे बड़े बड़े प्राइवेट स्कूल छोड़के वहां से नाम कटा के दिल्ली के सरकारी स्कूलों में अपना नाम लिखवाया, एड्मिशन लिया है इससे बड़ा और सर्टिफिकेट क्या हो सकता है कि दिल्ली के अंदर शिक्षा करंती आ रही है अगर एक नया स्कूल बनता है दस्वी क्लास तक का उसमें कितने कमरे होते होंगे 20, 30, 40, 50, 50 भी बहुत है तो अगर हम 50 कमरे भी एक क्लास रूम में माने तो आज एक तरह से लगबग 200 नए स्कूल बन के तयार हो रहे है मुखे मंतरी अर्विंद के जुवाल ने बाबा साहिब को याद किया कि बाबा साहिब का सपना था कि हर बच्चा जाहे गरीब हो चाहे दलित हो उसे अच्छी सची शिक्षा मिलनी चाहिए हमारा मकसद भी देश से ब्रिष्टचार खत्म करने का है अच्छे स्कूल और इस्पताल बनाने का है वहरहाल नई कख्षाय तयार होने के बाद अतरिक्त और बड़ी संख्या में छात्रों क्यों दाखिला मिल सकेगा इन क्लास्रूम को स्मार्ट कहा जा रहा है क्योंकि इन में प्रोजेक्टर डिजिटल बोर्ड जैसी सुविधाय होंगी में किर्जवाल सरकार का दावा है कि दिली में सबसे जादा शिक्षा और स्वास्त को प्रात्मिक ताद दी जाती है बतादे कि आमादमी पाटी ने पांच राजों के चुनाप प्रचार में भी शिक्षा और स्वास्त के मुद्दे को एहम बनाया विभिन राजों में आमादमी पाटी धिली मॉडल पर ही चुनाप रड़ रही है टोटल यूज लेदि वेश्कुमार की रिपोर्ट